Hello everyone, this is Aditi and once again a very warm welcome to Current Affairs by Ravi YouTube channel. तो आज संडे है, संडे को हम Weekly Current Affairs देखते हैं और आज की वीडियो में हम जो है 3 जून से लेकर 9 जून तक के इंपॉर्टेंट current affairs देखेंगे। इसमें जो है मैं आपको वन वीक का पूरा रिवीजन कराने वाली हूँ, इसलिए वीडियो के साथ आप एंड तक बने रहिएगा। आपके लिए जो है काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल वीडियो रहेगी। तो चलिए आज के सेशन को स्टार्ट कर लेते हैं हमारे वेरी फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा 18वीं लोकसभा चुनाव 2024 में किस राजनीतिक पार्टी ने जो है फ्रेंड सबसे ज़्यादा सीट जीती है? तो राइट आंसर आपका रहेगा ऑप्शन नंबर बी, बीजेपी ने। तो बीजेपी ने जो है फ्रेंड्स 18वीं लोकसभा चुनाव 2024 में जो कि हुए हैं आपके, इसमें जो है सबसे ज़्यादा सीट्स ली है। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर कर लेते हैं क्वेश्चन से रिलेटेड। तो 18वीं लोकसभा चुनाव के लिए 7 चरणों में हुए मतदान के परिणाम जो है ये घोषित हुए हैं रिसेंट में ही। और लोकसभा चुनाव 2024 जो है फ्रेंड्स ये पूरे भारत में 543 सीटों के लिए आयोजित किया गया था। हालांकि किसी भी पार्टी को इसमें स्पष्ट बहुमत जो है फ्रेंड्स वो नहीं प्राप्त हुआ। भारतीय जनता पार्टी को इसमें मिली है टोटल 240 सीट्स। वहीं बात करें भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की तो इन्हें मिली है इसमें 99 सीट्स। समाजवादी पार्टी को मिली है 37 सीट्स। अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस को मिली है 29 सीट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस फुटबॉल क्लब ने जो है 15वीं बार 2023-24 यूईएफए चैंपियंस लीग जीती? राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी है आपका रियल मैड्रिड द्वारा जो है 15वीं बार जो है 2023-24 यूईएफए चैंपियंस लीग जीती गई है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो friends Spanish football club Real Madrid ने जो है German football club Borussia Dortmund को फाइनल में 2-0 से हराकर 2023-24 यूईएफए चैंपियंस लीग का 15वीं बार जो है टाइटल जीत लिया है। 2023-24 यूईएफए चैंपियंस लीग का फाइनल जो है ये 1 जून 2024 को इंग्लैंड के वेम्बली स्टेडियम में खेला गया था। क्वेश्चन में देखिए बात आई है यूईएफए की। यूईएफए को हम हिंदी में Union of European Football Association जो है ये इसका फुल फॉर्म है। बात करें इसकी स्थापना की, वो हुई थी 15 जून 1954 को स्विट्जरलैंड के न्योन में जो है फ्रेंड्स इसके हेडक्वार्टर्स हैं। करंट अध्यक्ष जो हैं यूईएफए के, उनका नाम है अलेक्जेंडर सेफरी। सदस्य जो हैं इसमें यूरोप के 55 देशों के राष्ट्रीय फुटबॉल संघ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, जून 2024 में किसने एशिया के जो है सबसे अमीर व्यक्ति का खिताब फिर से हासिल कर लिया? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी आपका गौतम अडानी जो है फ्रेंड्स ये जून 2024 में जो है एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति जो है ये बन गए हैं।
अडानी समूह की चेयरमैन हैं गौतम अडानी। इन्होंने रिलायंस इंडस्ट्रीज के प्रमुख मुकेश अंबानी को जो है पीछे छोड़कर एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति का टाइटल फिर से हासिल कर लिया है। ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स के अनुसार श्री अडानी की कुल संपत्ति जो है वो है 111 बिलियन डॉलर, जिसके साथ वे दुनिया के ग्यारहवें सबसे अमीर व्यक्ति जो हैं वो बने हैं। दूसरी ओर मुकेश अंबानी जो है फ्रेंड्स, ये 109 बिलियन डॉलर की संपत्ति के साथ वैश्विक स्तर पर जो है बारहवें स्थान पर रहे। नेक्स्ट देखिए, जून 2024 में किसे जो है तंबाकू नियंत्रण के लिए ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया? तो तंबाकू नियंत्रण के लिए जो है पीवी सिंधु, जो कि एक बैडमिंटन प्लेयर हैं, इन्हें ब्रांड एम्बेसडर जो है वो बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, वर्ष 2024 में टाइम पत्रिका द्वारा जारी दुनिया की 100 सबसे प्रभावशाली कंपनियों में जो है फ्रेंड्स किसे शामिल किया गया? तो टाइम पत्रिका द्वारा जारी जो दुनिया की सबसे 100 प्रभावशाली कंपनी है वो जो है आपकी ये तीनों ही रही। ऑप्शन नंबर डी जो है राइट आंसर रहेगा, उपयुक्त सभी। तो इनमें सीरम इंस्टीट्यूट, टाटा समूह, रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड जो है फ्रेंड्स, ये तीनों ही कंपनियां शामिल हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो तीन भारतीय कंपनियां जिनमें कि Reliance Industries Limited, Tata group और सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया को वार्षिक टाइम्स मैगजीन ग्लोबल 100 सबसे प्रभावशाली कंपनियों में जो है 2024 में शामिल किया गया है। ये एक एनुअल टाइम्स मैगजीन के ग्लोबल 100 पर सबसे प्रभावशाली कंपनियों का चौथा संस्करण था। नेक्स्ट आपका जून 2024 में हला टॉम्स डोटिर जो है ये किस देश की नई राष्ट्रपति बनी? Right answer option number A है आपका आइसलैंड की। आइसलैंड से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो है हम रिवाइज करते हैं। तो आइसलैंड आपका यूरोप में स्थित देश है, कैपिटल है जिसकी रिकजैविक। कोरोना जो है यहाँ की मुद्रा है। नेक्स्ट आपका वर्ष 2024 में संयुक्त राष्ट्र में भारत की जो पहली महिला स्थायी प्रतिनिधि सेवानिवृत्त हो, हो गई हैं, उनका क्या नाम है? Right answer option number B है आपका Ruchira Kamboj. Next question, 2024 Scripps National Spelling Bee पुरस्कार जो है फ्रेंड्स इससे किस भारतीय अमेरिकी ने जीता है? तो इसे जीता है बृहत सोमा ने, यानी कि option number A right answer रहेगा। इमेज के थ्रू आप इन्हें देख सकते हैं। फ्लोर फ्लोरिडा के सातवीं कक्षा के भारतीय अमेरिकी छात्र बृहत सोमा जो है फ्रेंड्स, इन्होंने 2024 का स्क्रिप्स नेशनल स्पेलिंग बी जो है अवार्ड जीता है। इस कंपटीशन में जीतने के बाद उन्होंने पचास हज़ार डॉलर यानी कि 41 लाख से ज़्यादा रुपए जो हैं वो अपने नाम किए।
नेक्स्ट क्वेश्चन, गुडलेप्पा हल्लीकेरी पुरस्कार जो है ये 2024 से किसे सम्मानित किया गया? Option number A right answer रहेगा सिद्धलिंग पत्तन शेट्टी जो है फ्रेंड्स, इन्हें 2024 के गुडलेप्पा हल्लीकेरी अवार्ड से जो है सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रूस ने किस देश में मध्य एशिया के पहले परमाणु ऊर्जा संयंत्र के निर्माण की योजना जो है फ्रेंड्स वो शुरू की? Right answer option number D है आपका उज्बेकिस्तान के। नेक्स्ट क्वेश्चन, जून 2024 में भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा किस देश से जो है 100 टन सोना वापस लाया गया? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी ब्रिटेन से। तो ब्रिटेन से जो है आरबीआई ने फ्रेंड्स जून 2024 में 100 टन जो है ये सोना वापस लाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं, तो किसने वायु गतिकीय डिजाइन और विश्लेषण के लिए प्रवाह सॉफ्टवेयर जो है ये इसे विकसित किया? तो ये आपका विकसित करा गया है इसरो द्वारा, यानी कि option number C right answer रहेगा। आइए इस क्वेश्चन को और डिटेल में समझते हैं। तो इसरो ने जो है अपने विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के माध्यम से फ्रेंड्स प्रवाह सॉफ्टवेयर प्रस्तुत किया, जो कि एक कंप्यूटेशनल फ्लूइड डायनेमिक्स उपकरण है, जिसका कि उद्देश्य है एरोस्पेस वाहनों के लिए वायुगतिकीय डिजाइन और विश्लेषण की सुविधाजनक बनाना। ये जो है ये सीएफडी सॉफ्टवेयर पृथ्वी पर पुनः प्रवेश के दौरान विमान, रॉकेट बॉडी और क्रू मॉड्यूल के आसपास वायु प्रवाह को जो है समझने में सक्षम बनाता है। प्रवाह के माध्यम से क्या होगा, इसरो का लक्ष्य है प्रवाह के माध्यम से एरोस्पेस प्रौद्योगिकी में भारत की आत्मनिर्भरता की आकांक्षाओं में योगदान करना। फ्रेंड्स प्रवाह जो है इसका फुल फॉर्म भी आपने ध्यान में रखना है, तो इसका फुल फॉर्म है parallel R A N S solver for aerospace vehicle aerothermodynamic analysis. अब मैं आपको इसरो से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता देती हूँ। तो इसरो की स्थापना हुई थी 15 अगस्त 1969 को। मुख्यालय है बेंगलुरु में। करंट अध्यक्ष हैं इसरो के एस सोमनाथ। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व पर्यावरण दिवस जो है ये 2024 में कब मनाया गया? तो पर्यावरण दिवस जो है ये हमने सेलिब्रेट करा है 5 जून को। Option number D right answer रहेगा। अब जान लेते हैं विश्व पर्यावरण दिवस की थीम 2024 की। तो थीम आपने ध्यान में रखनी है, इसकी थीम थी भूमि बहाली, मरुस्थलीकरण और सूखा सहनशीलता। पहली बार जो है फ्रेंड्स वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे जो है ये सेलिब्रेट किया गया था 5 जून 1973 को। नेक्स्ट क्वेश्चन, मई 2024 में किसने अग्नि बचाव सहायक ड्रोन जो है इसका अनावरण किया? Right answer option number C है आईआईटी धारवाड़ ने।
अग्निशमन ड्रोन जो है फ्रेंड्स, इसके बारे में मैं आपको बता देती हूँ। तो ये ड्रोन जो है इसे छोटे कमरों और उच्च तापमान में उड़ने में सक्षम होने के लिए डिज़ाइन किया गया है, जो कि जटिल स्थानों में आग से लड़ने के लिए महत्वपूर्ण है। इन ड्रोन में लगे थर्मल सेंसर द्वारा जो है आग की लपटों सहित वस्तुओं से निकलने वाले अवरक्त विकिरण का पता लगाया जा सकता है। आईआईटी धारवाड़ जो है फ्रेंड्स, इन्होंने जो है इसकी इसका अनावरण किया है इस ड्रोन का। तो इसके बारे में जानते हैं। इसकी स्थापना हुई थी 2016 को। मुख्यालय है कर्नाटक के धारवाड़ में। करंट निदेशक जो हैं आईआईटी धारवाड़ के वो हैं वेंकप्पा आर देसाई। बढ़ते हैं हमारे आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, New York Indian film festival 2024 में किस अभिनेत्री ने फिल्म मिसेज में अपने शानदार प्रदर्शन के लिए जो है सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड जीता? Right answer option number C है आपका सान्या मल्होत्रा ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने अगली पीढ़ी की एआई चिप प्लेटफॉर्म जिसका नाम है रूबिन, इसका अनावरण किया है? तो एआई चिप प्लेटफॉर्म रूबिन जो है फ्रेंड्स, इसका अनावरण आपका करा गया है एनवीडिया द्वारा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट आंसर है। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो जून 2024 में कावांगो जाम्बेजी ट्रांस फ्रंटियर संरक्षण क्षेत्र के लिए वर्ष 2024 के राष्ट्रीय अध्यक्ष शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ हुआ? राइट आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर सी लिविंगस्टोन, जो कि आपका जाम्बिया में है फ्रेंड्स। यहाँ पे जो है इस शिखर सम्मेलन का आयोजन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2025 में भारत का कौन सा विश्वविद्यालय जो है वो शीर्ष पर रहा? Right answer is option number C IIT Bombay. इसमें जो शीर्ष रैंक करने वाली भारतीय विश्वविद्यालय रही उनके बारे में आपको बता देती हूँ। तो नंबर वन रैंक मिला है आपका भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान बॉम्बे को, और वहीं फ्रेंड्स भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान दिल्ली जो है इसे सेकेंड रैंक मिला है, और भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु जो है इसे थर्ड स्थान मिला है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, जून 2024 में पाकिस्तान ने किस देश की सहायता से पाक सेट एम एम वन उपग्रह जो है ये प्रक्षेपित किया? Right answer option number A है आपका चीन की। तो चीन की सहायता से जो है जून 2024 में पाकिस्तान ने फ्रेंड्स अपने उपग्रह पाक सेट एम एम वन को जो है प्रक्षेपित कर लिया है। बढ़ते हैं हमारे आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए, हिंदी साहित्य भारती पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया? ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट आंसर है, कृष्ण प्रकाश जो है इन्हें हिंदी साहित्य भारती पुरस्कार मिला है 2024 का।
नेक्स्ट है आपका साथी टू पॉइंट ओ जो है ये पर्सनल फाइनेंस ऐप ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो ये आपका लॉन्च करा गया है सेबी द्वारा। Option number A right answer रहेगा। आइए सेबी के बारे में जानते हैं। तो सेबी को हिंदी में कहा जाता है भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड, जिसकी स्थापना हुई थी 12 अप्रैल 1988 को। मुख्यालय मुंबई में है। करंट अध्यक्ष है सेबी की माधवी पुरी बुच। नेक्स्ट देखिए, फिनलैंड की दूरसंचार उपकरण विनिर्माता कंपनी नोकिया ने 5G 6G संचार अनुसंधान पर सहयोग के लिए किसके साथ जो है वो समझौता किया? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी आपका गति शक्ति विश्वविद्यालय के साथ। नेक्स्ट देखिए, दुनिया में सबसे बड़ी जीनोम की फर्न प्रजाति जिसका नाम है टमेस्पिटेरिस ओब्लानसोलाटा, इसकी जो खोज है फ्रेंड्स ये कहाँ पे हुई? तो इसकी जो खोज है ये की गई है न्यू कैलेडोनिया में, यानी कि option number D right answer रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, ताइवान एथलेटिक्स ओपन 2024 में महिलाओं की लंबी कूद प्रतियोगिता में नैना जेम्स जो है इन्होंने कौन सा पदक जीता? तो इन्होंने इसमें जीता है gold medal. Option number A right answer रहेगा। नैना जेम्स जो है आप इन्हें इमेज के थ्रू देख सकते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो एशियाई एथलेटिक्स चैंपियनशिप की कांस्य पदक विजेता नैना जेम्स ने चीनी ताइपे में आयोजित ताइवान एथलेटिक्स ओपन 2024 में महिलाओं की लंबी कूद में जो है फ्रेंड्स स्वर्ण पदक जीता है। नैना ने जो है six point one, six point four three metre की प्रभावशाली दूरी दर्ज की और पोडियम पर शीर्ष स्थान हासिल किया। और फ्रेंड्स ताइवान एथलेटिक्स ओपन 2024 में जो है भारतीय खिलाड़ियों ने टोटल सेवन मेडल्स अपने नाम करे, जिसमें कि तीन है आपके स्वर्ण, तीन है रजत और एक है कांस्य पदक। नेक्स्ट देखिए, क्लाउडिया शीनबॉम जो है ये किस देश की महिला राष्ट्रपति चुनी गई हैं? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी आपका मैक्सिको की। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो फ्रेंड्स जलवायु वैज्ञानिक हैं क्लाउडिया शीनबॉम, इन्हें जो है मैक्सिको की पहली महिला राष्ट्रपति चुना गया है। शीनबॉम देश के शीर्ष पद पर पहुंचने वाली पहली यहूदी नेता भी होंगी। ये जो है ये पूर्व राष्ट्रपति एंड्रेस मैनुअल लोपेज ओब्रेडोर का स्थान लेंगी। मैक्सिको की बात आई है तो मैक्सिको की ये जो है महिला राष्ट्रपति चुनी गई हैं। तो ये जो है मैक्सिको उत्तरी अमेरिका में स्थित एक देश है जिसकी कैपिटल है मैक्सिको सिटी। मैक्सिकन पैसो जो है वो यहाँ की करेंसी है। नेक्स्ट आपका भारत के लोकसभा चुनाव 2024 में कितने करोड़ लोगों ने मतदान देकर विश्व रिकॉर्ड बनाया? Right answer option number A है आपका 64.2 करोड़ लोगों ने। भारत ने जो है फ्रेंड्स 2024 के लोकसभा चुनाव में थी 31.2 करोड़ महिलाओं सहित 64.2 करोड़ मतदाताओं के भाग लेने के साथ विश्व रिकॉर्ड बनाया है। मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार के अनुसार ये संख्या सभी जी सेवन देशों America, Britain, France, Germany, Italy, Japan और कनाडा के मतदाताओं की संख्या का 1.5 गुना है। चुनावी प्रक्रिया में 68,000 से अधिक निगरानी टीमें और 1.5 करोड़ मतदान एवं सुरक्षाकर्मी जो हैं वो शामिल थे।
नेक्स्ट आपका, जून 2024 में किस देश के अंतरिक्ष यान लैंडर जिसका नाम है चांगई सिक्स, इसने चंद्रमा के सुदूर भाग पर दूसरी बार लैंडिंग कर इतिहास रच दिया? Right answer option number B है आपका चीन ने। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं तो अंतरिक्ष की दुनिया में कामयाबी हासिल करते हुए चीन ने दूसरी बार चंद्रमा के सुदूर भाग पर अपना लैंडर उतार दिया है। चीन के राष्ट्रीय अंतरिक्ष प्रशासन ने घोषणा की है कि चांगई सिक्स लैंडर दक्षिणी ध्रुव एटकेन बेसिन के उत्तर पूर्वी हिस्से में सफलतापूर्वक उतर गया है। तीन मई को लॉन्च किए गए इस मिशन का लक्ष्य है इस क्षेत्र से दुर्लभ चट्टान और मिट्टी इकट्ठा करना। नेक्स्ट आपका, आक्रामकता के शिकार मासूम बच्चों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस जो है ये कब मनाया गया 2024 में? तो ये आपका सेलिब्रेट किया गया है चार जून को। Option number A right answer रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 2024 में हैदराबाद को पूर्णतः किस राज्य की राजधानी बनाया गया? Right answer option number D है तेलंगाना की। नेक्स्ट क्वेश्चन, आईसीसी ने टी ट्वेंटी पुरुष विश्व कप 2024 के विजेताओं के लिए कितने पुरस्कार राशि की घोषणा की? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट आंसर रहेगा। तो आईसीसी ने जो है टी ट्वेंटी पुरुष विश्व कप 2024 में विजेताओं के लिए 11.25 मिलियन डॉलर की जो है फ्रेंड्स पुरस्कार राशि की घोषणा करी है। आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 की शुरुआत 1 जून 2024 से हो रही है। इसकी मेजबानी जो है ये वेस्ट इंडीज और संयुक्त राज्य अमेरिका संयुक्त रूप से कर रहे हैं। Chris Gayle, Usain Bolt, Yuvraj Singh और शाहिद अफरीदी जो हैं फ्रेंड्स उन्हें इस टूर्नामेंट का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट आपका, किसे ग्रीन डे के बेटर न्यूट्रिशन ब्रांड की ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया? Right answer option number C है पीवी सिंधु को। नेक्स्ट देखिए, ताइवान एथलेटिक्स ओपन 2024 में पुरुषों के जैवलिन थ्रो इवेंट में भारतीय खिलाड़ी डीपी मनु ने कौन सा पदक जीता? तो इन्होंने इसमें जीता है gold medal. Option number A right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। भारत के पूर्वोत्तर क्षेत्र का दूसरा भारतीय प्रबंधन संस्थान जो है ये किस राज्य में खोला जाएगा? तो फ्रेंड्स भारत के पूर्वोत्तर क्षेत्र का दूसरा भारतीय प्रबंधन संस्थान जो है ये आपका खोला जाएगा असम राज्य में। ऑप्शन नंबर सी एकदम करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस भारतीय क्रिकेटर को ICC one day player of the year 2023 के पुरस्कार से सम्मानित किया गया? Option number C right answer है विराट कोहली को। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, जून 2024 में किस देश ने अपनी पहली अंतरिक्ष एजेंसी कासा की जो है वो स्थापना की? Option number A right answer रहेगा दक्षिण कोरिया जो है फ्रेंड्स इन्होंने जून 2024 में अपने देश की पहली अंतरिक्ष एजेंसी कासा जो है इसकी स्थापना कर दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं तो चर्चा में रहे जीरो डेब्रिस चार्टर जो है इसका संबंध किससे है? तो राइट आंसर रहा, रहेगा आपका इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए से, अंतरिक्ष मलबों के संबंध में तटस्थता प्राप्त करने से।
नेक्स्ट क्वेश्चन, एशियाई विकास बैंक द्वारा 2023 में भारत को कितना संप्रभु ऋण प्रदान किया गया? Option number A right answer रहेगा 2.6 बिलियन डॉलर का। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो फ्रेंड्स एशियाई विकास बैंक यानी कि एडीबी ने कैलेंडर वर्ष 2023 में भारत को 2.6 बिलियन डॉलर का ऋण दिया है। 2023 में एडीबी द्वारा समर्थित ऋणों का उपयोग शहरी विकास परियोजनाओं को वित्त पोषित करने, बिजली क्षेत्र को बढ़ावा देने, औद्योगिक पर्वतमाला के विकास का समर्थन करने के लिए जो है वो किया गया। नेक्स्ट है आपका राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का नया कार्यवाहक अध्यक्ष जो है वो किसे नियुक्त किया गया? Option number A right answer रहेगा विजया भारती सयानी को। नेक्स्ट देखिए, जून 2024 में कौन सा बैंक 8 लाख करोड़ रुपए से अधिक बाजार कैपिटलाइजेशन वाली सातवीं भारतीय कंपनी बन गया? Right answer option number B है एसबीआई यानी कि भारतीय स्टेट बैंक जो है ये जून 2024 में 8 लाख करोड़ रुपए से अधिक बाजार कैपिटलाइजेशन वाली सातवीं भारतीय कंपनी बन गया है। भारतीय स्टेट बैंक से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जानते हैं तो इसकी स्थापना हुई थी 1 जुलाई 1955 को। मुख्यालय इसके हैं महाराष्ट्र के मुंबई में। करंट अध्यक्ष हैं फ्रेंड्स एसबीआई के दिनेश कुमार खारा। नेक्स्ट आपका विश्व साइकिल दिवस जो है ये 2024 में कब मनाया गया? तो option number B right answer रहेगा 3 जून को। इस बार की जो विश्व साइकिल दिवस की थीम थी वो थी साइकिलिंग के माध्यम से अच्छे स्वास्थ्य, निष्पक्षता और स्थिरता को प्रोत्साहित करना। नेक्स्ट हमारा है नौवें आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप का आयोजन जो है ये किस देश में किया गया? Option number C right answer रहेगा ए एंड बी दोनों। तो नौवां आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप जो है ये संयुक्त राज्य अमेरिका और वेस्ट इंडीज में जो है फ्रेंड्स इसका आयोजन हो रहा है। नेक्स्ट देखिए, किस राज्य ने स्कूली पाठ्यक्रम में कृत्रिम बुद्धिमत्ता को शामिल किया? Option number C right answer है केरल ने। केरल जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना हुई थी 1 नवंबर 1956 को। तिरुवनंतपुरम इसकी कैपिटल है। मुख्यमंत्री हैं पिनाराई विजयन, राज्यपाल हैं केरल के आरिफ मोहम्मद खान। नेक्स्ट आपका, किसने पाकिस्तानी सेना में अल्पसंख्यक समुदाय की पहली महिला ब्रिगेडियर बनकर इतिहास रच दिया? तो इनका नाम है हेलेन मैरी रॉबर्ट्स और इन्होंने जो है पाकिस्तानी सेना में अल्पसंख्यक समुदाय की पहली महिला ब्रिगेडियर बनकर जो है फ्रेंड्स इतिहास रचा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, पेरिस ओलंपिक खेलों 2024 के लिए क्वालिफाई करने वाले जो पहले भारतीय पुरुष मुक्केबाज बने वो कौन बने? Option number B right answer रहेगा निशांत देव। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय सांख्यिकी संगठन ने इसके आंकड़ों के अनुसार जो है फ्रेंड्स वित्त वर्ष 2024 में भारत की जो अर्थव्यवस्था दर है ये कितनी है? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी 8.2 परसेंट।
राष्ट्रीय सांख्यिकी संगठन के अनंतिम अनु, अनुमान के अनुसार जो है वित्त वर्ष 2023-24 में भारतीय सकल घरेलू उत्पाद यानी कि जीडीपी जो है फ्रेंड्स ये 8.2 परसेंट की इसमें वृद्धि देखी गई है। 2022-23 में भारतीय ग्राम विकास दर जो है वो सात प्रतिशत रही थी और नाइनटीन सिक्सटी और सिक्सटी वन के बाद से ये जो है नौवीं बार है कि जब भारतीय जीडीपी एक वित्तीय वर्ष में आठ प्रतिशत जहाँ उससे अधिक वृद्धि कर रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, वर्ष 2024 में भारत का जो पहला इलेक्ट्रिक वाहन इंडेक्स है ये किसने जारी किया? तो ये आपका जारी करा गया है एनएसई इंडेक्स लिमिटेड द्वारा। Option number B right answer रहेगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो भारतीय शेयर बाजार यानी कि एनएसई की एक इकाई एनएसई इंडेक्स लिमिटेड ने भारत का पहला इलेक्ट्रिक वाहन इंडेक्स लॉन्च किया है। इस इंडेक्स का नाम है Nifty EV and new age automotive index. ये इंडेक्स जो है ये इलेक्ट्रिक वाहन बनाने वाली कंपनियों और नई तकनीक वाली गाड़ियों और इससे जुड़ी टेक्नोलॉजी बनाने वाली कंपनियों के प्रदर्शन को ट्रैक करेगा। ये देश का पहला इलेक्ट्रिक वाहन सूचकांक है। नेक्स्ट इज, किसने बोन बैडमिंटन टूर्नामेंट 2024 में महिला एकल का खिताब जीता? Right answer option number C है तन्वी शर्मा ने। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो भारत की तन्वी शर्मा जो है फ्रेंड्स, इन्होंने शनिवार को जर्मनी में बोन इंटरनेशनल बैडमिंटन टूर्नामेंट में महिला एकल का खिताब जीता है। युवा भारतीय शटलर ने ताइवान के वांग पे यू को सीधे सेटों में 21-19 और 20 22-20 से हराया है। 15 साल की हैं तन्वी और इन्होंने ये जो है अपना पहला सीनियर खिताब है जो कि जीता है। नेक्स्ट देखिए, किसे इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र के निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया? Option number D correct answer रहेगा सी जी करहाड़कर को। इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र जो है फ्रेंड्स, इसकी स्थापना 1971 में हुई थी। मुख्यालय है तमिलनाडु के कलपक्कम में और इसके निदेशक हैं सी जी करहाड़कर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, किस भारतीय संस्थान को स्वास्थ्य निर्माण के लिए विश्व स्वास्थ्य संगठन ने 2024 के नेल्सन मंडेला पुरस्कार से सम्मानित किया? Right answer option number A है निमहांस को। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर कर लेते हैं इस क्वेश्चन से जुड़े हुए। तो बेंगलुरु में स्थित राष्ट्रीय मानसिक स्वास्थ्य एवं तंत्रिका विज्ञान संस्थान निमहांस जो है इसे स्वास्थ्य संवर्धन के लिए विश्व स्वास्थ्य संगठन ने 2024 के नेल्सन मंडेला अवार्ड से सम्मानित किया है। निमहांस के जो करंट निदेशक है फ्रेंड्स, उनका नाम है डॉक्टर प्रतिमा मूर्ति और उन्होंने जो है ये पुरस्कार प्राप्त किया। नेल्सन मंडेला अवार्ड जो है इसके बारे में आपको बताती हूँ तो ये पुरस्कार जो है ये विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा दिया जाता है। विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी वर्ष 2019 में। ये जो है फ्रेंड्स, ये स्वास्थ्य सेवाओं के प्रोत्साहन के लिए व्यक्तियों, सरकारों, सरकारी या फिर गैर सरकारी संगठनों को प्रदान किया जाता है। नेल्सन मंडेला जो थे ये एक अश्वेत राष्ट्रवादी और दक्षिण अफ्रीका के पहले अश्वेत राष्ट्रपति थे।
नेक्स्ट इज, वर्ष 2024 में कौन सा देश जो है ये नवगठित विश्व मुक्केबाजी निकाय में शामिल हुआ? Right answer option number D है आपका भारत। अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ जो है फ्रेंड्स ये एक अंतर्राष्ट्रीय खेल संगठन है जिसकी स्थापना हुई थी 1946 को। मुख्यालय इसके हैं स्विट्जरलैंड के लुसाने में। करंट अध्यक्ष हैं उमर क्रेमलेव। नेक्स्ट इज, तेलंगाना स्थापना दिवस जो है ये 2024 में कब मनाया गया? 2 जून को जो है फ्रेंड्स तेलंगाना ने अपना स्थापना दिवस मनाया है। Option number A right answer रहेगा। हर साल जो है 2 जून को तेलंगाना अपना स्थापना दिवस मनाता है। साल 2014 में तेलंगाना आंध्र प्रदेश से अलग होकर भारत का जो है उनतीसवां राज्य बना था। तेलंगाना स्थापना दिवस 2024 राज्य के निर्माण की 10वीं वर्षगांठ का प्रतीक है। तेलंगाना जो है इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस करते हैं। तो तेलंगाना की स्थापना हुई थी 2 जून 2014 को। राजधानी है हैदराबाद। मुख्यमंत्री है करंट में रेवंत रेड्डी और राज्यपाल कौन है? सीपी राधाकृष्णन। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो की क्वालिटी, कंटेंट और मेरी मेहनत पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि daily current affairs के अलावा जो है हम आपको काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो है इस चैनल पे कवर करवाते हैं। तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं और अपने एग्जाम की प्रिपरेशन को जो है और ज़्यादा अच्छा बना सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तो किस भारतीय शतरंज खिलाड़ी ने नॉर्वे शतरंज टूर्नामेंट 2024 में दुनिया के नंबर 1 खिलाड़ी जिनका नाम है मैग्नस कार्लसन, इन्हें हराकर इतिहास रच दिया? तो right answer option number B है आपका आर प्रज्ञानंदा ने। नेक्स्ट देखिए, विश्व दुग्ध दिवस जो है ये 2024 में कब मनाया गया? तो वर्ल्ड मिल्क डे जो है फ्रेंड्स ये सेलिब्रेट किया गया है 1 जून को। Option number D right answer रहेगा। इस बार की जो विश्व दुग्ध दिवस की थीम थी वो थी विश्व को पोषण देने के लिए डेयरी में पोषण प्रदान करने की महत्वपूर्ण भूमिका। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 2024 में चर्चा में रहे नासा के मैगलन मिशन जो है फ्रेंड्स इसका संबंध किससे है? तो नासा की जो मैगलन मिशन है इसका संबंध है शुक्र ग्रह से। Option number B right answer है। नेक्स्ट हमारा, एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे तेज 100 विकेट लेने वाली महिला क्रिकेटर कौन बनी? तो वनडे क्रिकेट में सबसे तेज 100 विकेट लेने वाली जो महिला है फ्रेंड्स, महिला क्रिकेटर, वो बनी है सोफी एक्सेलेस्टोन, यानी कि option number A right answer है। इमेज के थ्रू आप इन्हें देख सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, वर्ष 2024 में फिक्की द्वारा कहां पर कोल्ड चेन और लॉजिस्टिक शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया? Right answer option number D है आपका नई दिल्ली में। फिक्की जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना हुई थी 1927 को। मुख्यालय की बात करें वो नई दिल्ली में स्थित है। डॉक्टर अनीश शाह जो हैं वो करंट अध्यक्ष हैं फिक्की के। नेक्स्ट हमारा, मलेरिया से लड़ने के लिए किस अफ्रीकी देश ने आनुवंशिक रूप से संशोधित जीएम मच्छर जो है फ्रेंड्स इसका प्रयोग किया? Right answer option number D है आपका जिबूती ने।
नेक्स्ट देखिए, आईआईटी कानपुर में डीआरडी उद्योग अकादमी उत्कृष्टता केंद्र का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? Option number C right answer रहेगा, ए एंड बी दोनों। तो डॉक्टर समीर वी कामत और मनिंद्र अग्रवाल द्वारा जो है फ्रेंड्स आईआईटी कानपुर में डीआरडीओ उद्योग अकादमी उत्कृष्टता केंद्र जो है इसका उद्घाटन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अदानी पोर्ट ने किस देश के साथ दार एस सलाम बंदरगाह जो है फ्रेंड्स इसके लिए तीस साल का समझौता किया? Right answer option number D है, तंजानिया के साथ अदानी पोर्ट ने जो है तीस साल का समझौता करा है। किस बंदरगाह के लिए? दार एस सलाम बंदरगाह के लिए। तंजानिया की बात आई है, तंजानिया के बारे में बता देती हूँ। तंजानिया अफ्रीका में स्थित देश है। राजधानी है इसकी डोडोमा, मुद्रा है यहाँ की तंजानिया शिलिंग, अध्यक्ष हैं इसके सामिया सुलूह हसन। नेक्स्ट हमारा है, वर्ष 2024 में मासिक धर्म नीति अवकाश जो है इसे प्रारंभ करने वाला देश का पहला उच्च न्यायालय कौन सा है? Option number D right answer रहेगा, सिक्किम उच्च न्यायालय। सिक्किम उच्च न्यायालय ने अपनी महिला कर्मचारियों के लिए मासिक धर्म अवकाश नीति शुरू की है। अधिसूचना में निर्दिष्ट किया गया कि महिला कर्मचारी हर महीने जो है दो से तीन दिन की मासिक धर्म छुट्टी का लाभ उठा सकती हैं। फ्रेंड्स, इंडोनेशिया, दक्षिण कोरिया आदि में जो है महिला कर्मचारियों के मासिक धर्म अवकाश की व्यवस्था है। शायद उन्हीं को देखकर जो है सिक्किम उच्च न्यायालय ने भी अपनी महिला कर्मचारियों के लिए मासिक धर्म अवकाश की नीति शुरू की है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, वैश्विक अभिभावक दिवस जो है ये 2024 में कब मनाया गया? तो ग्लोबल डेज ऑफ पेरेंट्स जो है ये सेलिब्रेट करा गया है आपका एक जून को। Option number C right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस मंत्रालय ने राष्ट्रीय बाल भवन में समर फिएस्टा जो है ये 2024 इसका उद्घाटन करा? Option number A right answer रहेगा, शिक्षा मंत्रालय द्वारा जो है फ्रेंड्स राष्ट्रीय बाल भवन में समर फिएस्टा 2024 का उद्घाटन किया गया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं तो शिक्षा मंत्रालय के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव श्री संजय कुमार ने राष्ट्रीय बाल भवन नई दिल्ली में एक महीने तक चलने वाले समर फिएस्टा 2024 का उद्घाटन करा। समर फिएस्टा जो है फ्रेंड्स ये एक महीने तक चलने वाला एक शिविर है जिसमें कि पाँच से सोलह वर्ष की आयु के बच्चों के लिए तीस से अधिक प्रकार की विभिन्न गतिविधियां जो हैं वो शामिल होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किसे कर्मचारी राज्य बीमा निगम के महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया? Right answer option number A है आपका कमल किशोर सोन को। कमल किशोर सोन जो है इन्होंने इन्हें श्रम एवं रोजगार मंत्रालय के अंतर्गत कर्मचारी राज्य बीमा निगम के महानिदेशक का जो है अतिरिक्त कार्यभार संभाला है। ये जो है ये झारखंड कैडर के वरिष्ठ आईएएस अधिकारी हैं। कर्मचारी राज्य बीमा निगम जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना 24 फरवरी 1952 को हुई थी। नई दिल्ली में मुख्यालय है। मूल विभाग इसका है श्रम एवं रोजगार मंत्रालय। भूपेंद्र यादव जो हैं वो इसके जिम्मेदार मंत्री हैं। नेक्स्ट देखिए, जून 2024 में नासा के बोइंग स्टारलाइनर पर सवार होकर अंतरिक्ष में उड़ान भरने वाली भारतीय मूल की पहली महिला कौन बनी?
राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए आपका सुनीता विलियम्स। नासा जो है फ्रेंड्स, इसकी स्थापना हुई थी जुलाई उनतीस 1958 को। मुख्यालय इसके हैं अमेरिका के वॉशिंगटन डीसी में। प्रशासक हैं इसके बिल नेल्सन। नेक्स्ट देखिए, जून 2024 में एप्पल को पछाड़कर दुनिया की जो दूसरी सबसे मूल्यवान कंपनी है वो कौन सी बनी? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी आपका एनवीडिया। एनवीडिया जो है ये 5 अप्रैल 1993 को स्थापित हुई थी। मुख्यालय इसके अमेरिका के कैलिफोर्निया में है। इसके करंट जो अध्यक्ष और सीईओ हैं उनका नाम है जिनसिन हुआंग। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व महासागर दिवस जो है तो ये 2024 में कब मनाया गया? ऑप्शन नंबर डी एकदम करेक्ट आंसर रहेगा आपका फ्रेंड्स, 8 जून को सेलिब्रेट करा गया वर्ल्ड ओशियंस डे 2024। इस बार की थीम जानते हैं। इस बार की थीम थी नई गहराइयों को जगाओ। साल 2009 में जो है फ्रेंड्स पहली बार विश्व महासागर दिवस जो है इसे सेलिब्रेट किया गया था। नेक्स्ट है, जून 2024 में नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल ने एयर इंडिया और किस एयरलाइन के विलय को मंजूरी दी? Right answer is option number C Vistara के। नेक्स्ट देखिए, विश्व मस्तिष्क ट्यूमर दिवस जो है ये 2024 में कब मनाया गया? Option number C right answer रहेगा, 8 जून को सेलिब्रेट करा गया वर्ल्ड ब्रेन ट्यूमर डे 2024। इस बार की जो थीम थी वो थी मस्तिष्क स्वास्थ्य और रोकथाम, यानी कि brain health and prevention. Next question की ओर आते हैं तो जून 2024 में किस राज्य के दो वेटलैंड्स जिनका नाम है नागी और नकटी, इन्हें जो है फ्रेंड्स रामसर स्थलों की लिस्ट में शामिल किया गया। तो ये आपके दो वेटलैंड जो है ये बिहार के हैं, इन्हें अभी रिसेंट में ही रामसर स्थलों की सूची में शामिल किया गया है और अब इंडिया में टोटल जो है 82 रामसर स्थल है। इसके ऊपर जो है कंप्लीट वीडियो आपको आज शाम को मिल जाएगी, 3 बजे शाम को जो है इस टॉपिक के ऊपर कंप्लीट वीडियो आ रही है, तो आप ज़रूर देखिएगा इसी चैनल पे। इस क्वेश्चन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको बता देती हूँ। तो भारत ने रामसर सम्मेलन के तहत जो है फ्रेंड्स नागी और नकटी पक्षी अभयारण्यों को अंतर्राष्ट्रीय महत्व के अपने नए आर्द्रभूमि घोषित किया है। ये आर्द्रभूमि क्षेत्र जो है ये बिहार के जमुई जिले में झाझा वन क्षेत्र के भीतर स्थित है। इसके साथ ही भारत में रामसर साइट्स की संख्या बढ़कर होगी है 82। भारत अब रामसर साइटों के मामले में चीन के साथ संयुक्त रूप से तीसरे स्थान पर पहुंच गया है। यूनाइटेड किंगडम जो है फ्रेंड्स ये टॉप पर है और इसमें जो है 175 साइट्स है। मेक्सिको जो है ये दूसरे स्थान पर है, इसमें 144 साइट्स हैं और चीन तथा भारत जो है वो तीसरे रैंक पे है। ठीक है, अब मैं आपको बता देती हूँ रामसर साइट होता क्या है। तो यूनेस्को ने 1971 में रामसर कन्वेंशन को शुरू किया था। इसका नाम जो है ये ईरान के रामसर शहर के नाम पर रखा गया जहाँ की पहला सम्मेलन हुआ था। रामसर साइट में ऐसे वेटलैंड को शामिल किया जाता है फ्रेंड्स जहाँ की ज़मीनी नम हो, ज़मीन जो है वहाँ की नम होती है और वहाँ बारिश के समय जो है पानी जमा होता है। रामसर साइट में शामिल होने पर उस जगह का जो है अंतर्राष्ट्रीय दर्जा मिलता है।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, जून 2024 में भारत ने किन देशों के साथ मिलकर बायो फार्मास्यूटिकल संघ का निर्माण किया? Right answer option number D है आपका उपयुक्त सभी। तो जून 2024 में भारत ने जापान, दक्षिण कोरिया और अमेरिका के साथ मिलकर जो है बायो फार्मास्यूटिकल संघ का जो है फ्रेंड्स निर्माण किया है। नेक्स्ट आपका है, चर्चा में रहे ऑपरेशन अनथिंकेबल का संबंध किस देश से है? तो अनथिंकेबल का जो संबंध है फ्रेंड्स ये है आपका रूस से। Option number D right answer है। ऑपरेशन अनथिंकेबल जो है ये 1945 के दौरान यूएसएसआर के खिलाफ British chief of staff committee द्वारा विकसित दो संबंधित संभावित भविष्य की युद्ध योजनाओं को दिया गया नाम है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, जून 2024 में स्वदेशी वायु गुणवत्ता निगरानी प्रणाली ए क्यू एम्स और एयर प्रवाह ऐप जो है ये किसने लॉन्च करा? तो ये आपका लॉन्च करा गया है इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा। ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, जून 2024 में वायु प्रदूषण से निपटने के लिए किस राज्य की सरकार ने 10,000 करोड़ रुपए की परियोजना शुरू की? Right answer option number D है आपका हरियाणा की। हरियाणा के बारे में जानते हैं, हरियाणा की स्थापना हुई थी 1 नवंबर 1966 को। राजधानी चंडीगढ़ है, मुख्य मुख्यमंत्री हैं नायब सिंह सैनी, राज्यपाल है हरियाणा के बंडारू दत्तात्रेय। नेक्स्ट देखिए, इंडो पैसिफिक आर्थिक ढांचा स्वच्छ अर्थव्यवस्था निवेशक फोरम 2024 जो है फ्रेंड्स की कहाँ पर आयोजित हुई है? राइट आंसर आपका रहेगा ऑप्शन नंबर बी सिंगापुर में। भारत ने जो है सिंगापुर में आयोजित इंडो पैसिफिक समृद्धि आर्थिक ढांचे पर मंत्री स्तरीय बैठक में भाग लिया। इस प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व वाणिज्य विभाग के सचिव श्री सुनील बर्थवाल ने की। आईपीईएफ के सदस्य देशों ने उन समझौतों पर हस्ताक्षर किए हैं जो कि इक्कीसवीं सदी की चुनौतियों का समाधान करने और एक महत्वपूर्ण क्षेत्र में आर्थिक जुड़ाव को मजबूत करने के लिए अपनी तरह की पहले दृष्टिकोण है। स्वच्छ अर्थव्यवस्था पर समझौते का उद्देश्य जो है फ्रेंड्स वो ऊर्जा सुरक्षा और संक्रमण, जलवायु लचीलापन और अनुकूलन, जीएचजी उत्सर्जन शमन की दिशा में आईपीईएफ के सदस्य देशों के प्रयासों में तेजी लाना, जीवाश्म ईंधन ऊर्जा पर निर्भरता कम करने के नए तरीके खोजना है। नेक्स्ट is June 2024 में पुनः सक्रिय हुआ किलाउआ ज्वालामुखी जो है ये कहाँ पर स्थित है? तो ये आपका स्थित है अमेरिका में और ये ज्वालामुखी जो है फ्रेंड्स ये जून 2024 में पुनः जो है वो सक्रिय हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, तो अनारक्षित सीट से जीतने वाली सबसे कम उम्र की आदिवासी महिला सांसद कौन बनी? ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर रहेगा प्रियंका जारकीहोली।
नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र के डब्ल्यू एस आई एस 2024 चैंपियन पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? Right answer is option number A, C dot को। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, जून 2024 में कौन अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के इतिहास में 600 छक्के लगाने वाले विश्व के पहले क्रिकेट खिलाड़ी बन गए? Option number B right answer है रोहित शर्मा। नेक्स्ट इज, विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस 2024 कब मनाया गया? Option number B right answer है 7 जून को। इस बार की जो इसकी थीम थी वो थी खाद्य सुरक्षा अप्रत्याशित के लिए तैयार रहे। 7 जून 2019 को डब्ल्यू एच ओ और खाद्य और कृषि संगठन के सहयोग से पहली बार जो है फ्रेंड्स इस दिन को मनाया गया था। नेक्स्ट है हमारा, वर्ष 2025 में कौन सा देश जो है वो एटी फर्स्ट अंतर्राष्ट्रीय वायु परिवहन संघ वार्षिक आम बैठक की मेजबानी करेगा? Right answer option number C है आपका भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन, जून 2024 में किसने हरियाणा के रोहतक में जीएसटी भवन का उद्घाटन किया? तो ये करा है संजय कुमार अग्रवाल ने। Option number B right answer है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, वर्ष 2024 में कौन 20 वर्षों में दोबारा सांसद चुने जाने वाले पहले लोकसभा अध्यक्ष बने? Right answer option number A है ओम बिरला। तो ओम बिरला जो है ये वर्ष 2024 में 20 वर्षों में दोबारा सांसद चुने वाले चु-, चुने जाने वाले जो है पहले लोकसभा अध्यक्ष बने हैं। नेक्स्ट हमारे क्वेश्चन की तरफ आते हैं, तो भारत के किस शहर में खगोलीय पर्यटनों को बढ़ावा देने के उद्देश्य से पहली नक्षत्र सभा का आयोजन किया गया? Right answer option number B है उत्तराखंड के मसूरी में। उत्तराखंड जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना हुई थी 9 नवंबर 2000 को। देहरादून में इसकी राजधानी है। पुष्कर सिंह धामी इसके मुख्यमंत्री हैं। राज्यपाल हैं गुरमीत सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसे भारतीय विदेश व्यापार संस्थान के कुलपति के रूप में नियुक्त किया गया? Right answer option number D है आपका अमित अरोड़ा को। नेक्स्ट देखिए, संयुक्त राष्ट्र रूसी भाषा दिवस जो है ये 2024 में कब मनाया गया? तो ये सेलिब्रेट किया गया है 6 जून को। Option number A right answer रहेगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, भारत के किस पड़ोसी देश ने इजरायली पासपोर्ट धारकों पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है? Option number C right answer है मालदीव ने। तो मालदीव ने जो है फ्रेंड्स गाजा में चल रहे युद्ध को लेकर बढ़ते जनाक्रोश के बीच इजरायली पासपोर्ट वाले पर्यटकों के प्रवेश पर प्रतिबंध लगा दिया। राष्ट्रपति डॉक्टर मोहम्मद मुइजू ने कैबिनेट की सिफारिश के बाद इजरायली पासपोर्ट पर प्रतिबंध लगाने का संकल्प लिया है। मालदीव जो है ये एशिया में स्थित देश है जिसकी कैपिटल है माले। यहाँ की मुद्रा है मालदीवियन रुपया और मोहम्मद मुइजू जो है वो यहाँ के राष्ट्रपति हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तो जून 2024 में किसने अंतरिक्ष में 1000 दिन बिताने वाले जो हैं पहले व्यक्ति बनकर एक ऐतिहासिक उपलब्धि को हासिल कर लिया? तो इनका नाम है ओलेग कोनोनेंको और इन्होंने जो है अंतरिक्ष में 1000 दिन बिताए हैं और ऐसा करने वाले ये पहले व्यक्ति बन गए हैं। इसी के साथ इन्होंने इतिहास रच दिया है। आप इस इमेज के थ्रू इन्हें देख सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, 2026 में विश्व एथलेटिक्स अल्टीमेट चैंपियनशिप की पहले संस्करण का आयोजन कहाँ पर होगा? तो ये आपका आयोजन होगा हंगरी के बुडापेस्ट में। Option number C right answer है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, एक पेड़ माँ के नाम अभियान की शुरुआत किसके द्वारा की गई? तो ये शुरुआत हुई है हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर रहेगा। नाम क्या है अभियान का? एक पेड़ माँ के नाम। आइए इसके बारे में जानते हैं। तो 5 जून को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने विश्व पर्यावरण दिवस के उपलक्ष्य में एक पेड़ माँ के नाम अभियान की शुरुआत की। उन्होंने दिल्ली के बुद्ध जयंती पार्क में पीपल का पौधा लगाया है। उन्होंने भारत तथा विश्व भर में सभी लोगों को आह्वान किया कि वे आने वाले दिनों में अपनी माँ को श्रद्धांजलि स्वरूप एक पेड़ लगाएं। विश्व पर्यावरण दिवस जो है ये 5 जून को हमने सेलिब्रेट करा और केंद्रीय पर्यावरण मंत्री हैं हमारे भूपेंद्र यादव। तो लास्ट क्वेश्चन देख रहे हैं आज की वीडियो का, इसके बाद आपसे टू क्वेश्चन का टेस्ट लूंगी। जून 2024 में किसे कुवैत का नया क्राउन प्रिंस जो है ये घोषित किया गया? तो इनका नाम है Sheikh Sabah Khalid Al Sabah. Option number B जो है करेक्ट आंसर है। तो फ्रेंड्स इसी के साथ हमारी आज की वीडियो कंप्लीट होती है। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको अच्छे से समझ आया होगा और अगर आपको अच्छा लगा हो वीडियो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अब आपसे टू क्वेश्चन का जो है मैं टेस्ट लूँगी, जिसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में देंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका टेस्ट का, विश्व पर्यावरण दिवस जो है ये 2024 में कब मनाया गया? फोर ऑप्शंस आपके पास है, राइट आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन टेस्ट का है, जून 2024 में किसने एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति का खिताब फिर से हासिल कर लिया? फोर ऑप्शन है आपके पास, राइट आंसर आपने कमेंट सेक्शन में लिख देना है। वीडियो आपको कैसा लगा ये भी बताना है। In the end of video मैं आपको बताना चाहती हूँ, अगर आपको हमारी ई बुक्स खरीदनी है पेड तो आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं, W W dot Ravi books P D F dot com के नाम से है। अभी रिसेंट में ही हमने Jan to May last five months की Current Affairs की बुक लॉन्च करी है। अगर आपको सेपरेटली सेपरेटली जो है मंथ वाइज बुक्स चाहिए, जैन की, फेब की, मार्च की, अप्रैल की, मई की, वो भी आपको मिल जाएंगी। इंडियन Polity की पेड पीडीएफ मिल जाएगी। तो ज़रूर विजिट करिएगा हमारी वेबसाइट। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक रहता है, ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। कमेंट सेक्शन में भी कमेंट पिन रहता है। अगर आपको फ्री पीडीएफ चाहिए हमारे daily current affairs की, हमारे साथ आप Telegram पे जुड़ सकते हैं, Current Affairs By Ravi नाम से है। वहीं आप फ्रेंड्स हमारा mobile mobile app Ravi study GK भी अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लीजिए फ्री टेस्ट के लिए। यहाँ पे जाके आप फ्री टेस्ट लगवा सकते हैं। eBooks के बारे में आपको ऊपर ही बताया मैंने, तो ज़रूर बाय करिएगा। इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और इंपॉर्टेंट सेशन के साथ। Thank you so much for watching this video.